क्या सास बन सकती है माँ?
अरे क्यों रे? काम में ध्यान नहीं है जो सब्ज़ी में नीरा नमक भर दिया। मुफ़्त में रोटी तोड़ने की आदत पड़ी हुई है, ये सब यहाँ नहीं चलेगा।
गलती हो गई माँ जी, माफ़ कर दीजिए।
माफ़ी चाहिए? चलो ठीक है, ये नमक भरी सारी सब्ज़ी खत्म कर, कुछ भी फेंकना नहीं चाहिए, मिल जाएगी माफ़ी।
सुनैना की शादी कुछ महीनों पहले ही वासु से हुई है, जिसके बाद से उसकी ज़िंदगी इस नर्क में जल ही रही है। और अब यही सुनैना की आम ज़िंदगी है, जिसमें उसकी सास हर छोटी बात पर और कभी-कभी तो बिना किसी बात के बस उसे परेशान कर खरी खोटी सुनाती ही रहती है।
सुना ना, कल मुही कहाँ मरी हुई है, इधर तो आ।
सास की आवाज़ सुन सुनैना भागती हुई उसके पास आती है। क्या हुआ माँ जी?
अरे तुझे पता है मेरे पैरों में दर्द रहता है, तो मुझसे बदला लेने के लिए टीवी का रिमोट इतनी दूर रख दिया। अरे मुझे ज़्यादा खड़ा कर पैर तुड़वाना चाहती है क्या? आज पूरा दिन तू एक पैर पर काम करेगी, अगर कहीं दूसरा पैर ज़मीन पर रखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
सास और सुनैना की ये कहानी उसकी ननद सिम्मी बहुत करीब से देख रही होती है, जिस वजह से उसके मन में ससुराल और सास के लिए डर बनने लगता है। इसी तरह दिन बीतते हैं। एक शाम वासु और सुनैना साथ बैठे होते हैं।
क्या बात है, तुम दिन पर दिन कमज़ोर कैसे होती जा रही हो?
नहीं तो आपको ऐसे ही लग रहा होगा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
हो सकता है, पर चलो ध्यान रखना, मुझे कुछ काम है।
ऐसा बोल जैसे ही वासु जाता है तभी सिम्मी वहां आ जाती है। भाभी, आप भाई को माँ के बारे में बता क्यों नहीं देती? वो आपके साथ बहुत गलत करती है। क्या सारे ससुराल वाले ऐसे ही होते हैं? भाभी, मुझे तो शादी ही नहीं करनी, बहुत डर लगता है मुझे।
अरे तुम बेकार ही टेंशन ले रही हो, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे पता है तुम्हारा ससुराल बहुत अच्छा है, इसलिए खुशी खुशी ससुराल की तैयारी करो। सिम्मी तो वहाँ से चली जाती है, लेकिन सुनैना उसकी बातों से सोच में पड़ जाती है। कुछ दिनों बाद सुनैना के मम्मी पापा और भाई उनके घर आते हैं, जिन्हें देख सास हैरान रह जाती है।
आप लोग सुनैना से मिलने आए हैं? अरे बहू, देख तो तेरे मम्मी पापा आए हैं।
जी नहीं, आज हम यहाँ लड़की नहीं लड़के वाले बनकर आए हैं। हाँ माँ, मैंने ही सिम्मी और शरद के रिश्ते की बात मम्मी पापा से की थी। शरद हमारी सिम्मी के लिए परफेक्ट है। बेटे की बात मानते हुए उसकी माँ रिश्ते के लिए मान जाती है, पर अब सिम्मी के मन में ससुराल का डर और ज्यादा बढ़ जाता है।
जैसे यहाँ माँ भाभी पर जुल्म करती है, ये भी पक्का अपनी बेटी का बदला लेने के लिए ही मुझसे शादी कर रहे हैं।
इसी सब के बीच देखते ही देखते सिम्मी शरद की शादी हो जाती है और सास के नाम से डरी सहमी सिम्मी ससुराल पहुँच जाती है, जहाँ पहुँचते ही वो डरते हुए बोलती है,
मम्मी जी, मैं अभी पूरे घर का काम कर दूंगी और जॉब भी छोड़ दूंगी। जैसे आप कहोगी मैं सब कुछ वैसे ही करूंगी।
अरे इतना डर क्यों रही हो? और अभी घर आई हो, कोई काम करने की जरूरत नहीं। नई शादी है, कुछ दिन आराम करो, घूमो फिरो। रही बात घर या जॉब की, तो वो तुम्हारी चॉइस है, कोई तुम्हें नहीं रोकेगा। सास का ऐसा व्यवहार देख सिम्मी हैरान रह जाती है और अपनी भाभी सुनैना का ससुराल में पहला दिन सोचने लगती है।
चलो हो गया कार्यक्रम खत्म, जाओ वासु आराम कर। बहू तू अपने काम पर लग जा। काम से मेरा मतलब है घर का काम, क्योंकि अब से तुम इसके अलावा और कोई जॉब बॉब नहीं करोगी। हाँ।
क्या हुआ, कहाँ खो गई?
लगता है सपनों में ही घूमने लगी।
बताती हूँ तुझे अभी, मेरी बेटी का मजाक बनाएगा? सपने में क्यों, असलियत में घुमा कर ला जा।
ससुराल की ऐसी इमेज सिम्मी ने कभी सपने में भी नहीं सोची थी। अपने आप को बहू नहीं, बेटी सुन उसे बहुत हैरानी होती है। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है तो अब सिम्मी को किसी भी जगह से ज़्यादा ससुराल अच्छा लगने लगता है। एक दिन सिम्मी सबसे मिलने मायके आती है तो अपनी माँ को भाभी पर चिल्लाते हुए देखती है।
अरे करमजली, अगर मुझे इतना ही पैसा खर्च करना होता तो तेरी जगह घर में नौकरानी ना रख लेती। तुझे लेकर आई जिस नौकरानी का पैसा बचे, पर तू तो उससे भी ज़्यादा खर्चा करा रही है।
बस माँ, तुम्हें कोई कुछ बोलता नहीं तो हर हद पार करोगी क्या? अगर यही सब मेरी सास करे तो?
अरे तो उनकी बेटी को ज़िंदा गाड़ दूँगी।
तुम्हारे और उनके अंदर यही तो फ़र्क है माँ। तुम उनकी बेटी के साथ क्या क्या करती हो। सब कुछ पता होने पर भी वो तुम्हारी बेटी को पलकों पर बिठा कर रखते हैं। एक आप हैं, उनकी बेटी को अपनी बेटी जैसा तो क्या बहू तक नहीं समझती। माँ, आपको सुनकर मिर्ची ज़रूर लगेगी, लेकिन मेरी सास मेरी माँ से अच्छी माँ और सास दोनों हैं।
इस पर सिम्मी अपनी माँ को अपने ससुराल और उसके प्यार के बारे में सब कुछ बताती है, जिसे सुन सुनैना की सास को अपनी हर गलती का एहसास होता है।
अगर वो चाहते तो आराम से अपनी बेटी का बदला मेरी बेटी से ले सकते थे, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया और तुझे हमसे भी ज़्यादा प्यार दिया। तुम दोनों ही मुझे माफ़ कर दो।
इसके बाद तो जैसे सुनैना की सास का रूप पूरी तरह बदल जाता है। Mission successful.
रिवेंज लेना है क्या?
<laughs>